नमस्कार दोस्तों, सर्दियों में ज़्यादा उम्र के लोगों के लिए बेहद ही एक आरामदायक चीज़ होती है नी कैप। उसको आप कैसे बनाएं ये आज हम देखेंगे।
आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। घर में आप नी कैप कैसे बनाएं। इसको बनाना बेहद ही आसान है और सर्दियों में ये बहुत ही आरामदायक रहती है। आप अपने मनपसंद रंग का और साइज का ये बना सकते हैं। बनाना बेहद ही आसान है। यहाँ से हम फंदे डालते हैं, एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बुना हमने, उसके बाद एक लाइन सीधी एक लाइन उल्टी बुनते हुए इसको हम ऊपर बुनेंगे। लेकिन जैसे बहा में साइड में फंदे बढ़ाए जाते हैं तो उस तरह से ये दोनों साइड में फंदे बढ़ाए जाएंगे। और जब हमारी लंबाई पूरी हो जाने वाली होगी तो फिर से हमने यहाँ पर एक सीधे एक उल्टे का बॉर्डर बनाया। इतना बनाया कि उसको जब हमने फोल्ड करके सिला है और इसके अंदर हमने इलास्टिक डाली है, तो आप अपने साइज के हिसाब से इलास्टिक डालकर उसको सिलेंगे इलास्टिक को अंदर, और ये दोहरा करके इस पट्टी को भी सिल देंगे। तो इस तरह से ये बनाने में बेहद ही आसान है। नी कैप के लिए फंदे डालने के समय हम एक सावधानी बरतेंगे कि हम फंदे ढीले डालेंगे जिससे वो आसानी से पैर में घुस जाएं। और उसी तरह से जब हम फंदों को बंद करेंगे तब भी हम मोटी सलाई लगाकर उसको बंद करेंगे ढीला। फंदे डालने के समय हम दोहरी ऊन लेकर डबल सलाई से भी फंदे डाल लेते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, उसमें फंदे कैसे डालें इसके वीडियो का लिंक है, आप वो भी देख सकते हैं। इसका एक और स्टाइल है, ये हमने दो सीधे दो उल्टे यहाँ फंदे डाले और दो सीधे दो उल्टा लेकर हमने बुनाई शुरू करी। इसमें बॉर्डर नहीं है, पूरा ही दो सीधा दो उल्टा बुनते हुए जाएंगे। साइड में वैसे ही फंदे बढ़ते जाएंगे और उनको हम अपनी बुनाई में मिक्स करते जाएंगे, दो सीधा दो उल्टा करते हुए। लास्ट में आकर जब हमारी लंबाई पूरी हो जाएगी तो इसको हमें बस दोहरा करके यहाँ पे इलास्टिक डालनी है और इसको सिलना है। इलास्टिक को आप अच्छे से ज्वाइन कर दें और ये अच्छे से हमारी नी कैप बन के तैयार है। ये दो सीधे दो उल्टे वाली थोड़ी टाइट रहती है, पहनने में आरामदायक लगती है ये भी। तो आप किसी भी तरह की ये नी कैप पैरों में पहनने वाला, घुटने को ढकने वाला, ये आप बना सकते हैं। तो आइए अब थोड़ा देखते हैं इसके फंदों वगैरह की बात। आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन दबाया करें और कमेंट करके बताया करें, उससे हमारा भी उत्साह बढ़ता है। और वीडियो अंत तक देखा करें। जैसे इस वाले जो नी कैप है ये वाली, इसकी जो तैयार लंबाई आ रही है वो लगभग 19 इंच के आसपास हम कह सकते हैं। और इसको जो हमने मोड़ा है तो इसको आप 21 इंच के करीब बनाएंगे तो मुड़कर ये इतनी बड़ी हो जाएगी। 21 इंच इसकी लंबाई है और ये जो एक्स्ट्रा लार्ज साइज का है इसकी लंबाई भी लगभग उतनी ही है, इसकी चौड़ाई ज़्यादा है बस। तो लंबाई लगभग आप 21 इंच बुनकर फोल्ड करेंगे तो ये 19 इंच के करीब हो जाएगा। अब इसमें फंदे कितने लिए गए हैं, ये सिक्सटी, साठ फंदे डालकर हमने शुरू किया। दो सीधे दो उल्टे करते हुए साइड में हम बढ़ाते हुए जा रहे हैं और लास्ट में यहाँ पर आकर 100 स्टिचेस, 100 फंदे हमारे हुए हैं। अब आपको ये अंदाज हो गया कि 60 फंदों से, 60 फंदों से शुरू किया जाएगा और 100 फंदों तक ये बुना जाएगा और इसको फोल्ड करके ये हम साइड सिलकर अच्छे से अपनी नी कैप बना सकते हैं। पहनने में बहुत ही आरामदायक होती है। ये देखिए, ये जो फंदे बढ़े हैं ये इस तरह से बढ़े हैं, यहाँ पर थोड़ी दूर तक कम बढ़े हैं और फिर यहाँ से बढ़ने शुरू करे हैं। ये इस तरह से ये बढ़ते चले गए हैं दोनों तरफ। और ये देखिए ये कैसे हमारा दो सीधे दो उल्टे का इसमें डिजाइन को हम पकड़ते चले गए। आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। sarada knitting channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब आइए इसकी बात कर लेते हैं। ये वाला जो है इसमें भी शुरुआत जो है वो सिक्सटी, साठ फंदों से ही करी गई है। आप ये जैसे बॉर्डर बनाया है इतना, तो ये लगभग 4 इंच के करीब बॉर्डर है। 4 इंच बॉर्डर के बाद उसी तरह से फंदे बढ़ाते हुए आए हैं और इसमें यहाँ पर एक सौ बीस, हंड्रेड ट्वेंटी स्टिचेस किए गए हैं। अब इसकी जो चौड़ाई है वो मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी आ रही है। ये लगभग 18 इंच, 9 इंच एक तरफ से दिखाई दे रही है तो 18 इंच है। तो आप अपनी थाई को, जांघ को नाप के देख सकते हैं जहां तक आपको ये पहनना है कि आपको कितना चाहिए। और फिर ये थोड़ा फ्लेक्सिबल भी होता है, तो इलास्टिक हमको उस हिसाब से काटनी है अपने साइज के हिसाब से। इसकी जो चौड़ाई आ रही है ऊपर की तरफ, तो ये दो सीधे दो उल्टे का तो वैसे भी थोड़ा छोटा हो जाता है खिंचकर, ये, ये लगभग 8 इंच के करीब है। तो इस तरह से आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से अच्छी सी नी कैप बनाएं और sarada knitting channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मित्रों के साथ शेयर करिए। आप सभी के सहयोग का बहुत बहुत धन्यवाद।